सरकार के दो साल पूरे होने पर 29 दिसंबर 2021 को मुख्यमंत्री hemant soren ने यह घोषणा की थी कि दो पहिया वाहनों को पेट्रोल की कीमतों पर 25 रुपए की छूट मिलेगी। 26 जनवरी से ये लागू होने वाला है, लेकिन jharkhand में हर घोषणा की तरह इस घोषणा में भी बहुत पेचीदगी है। राज्य का कोई भी घोषणा पूरी तरह से कारगर नहीं हो पाता है। पहले की योजना इतना जटिल बना दिया जाए कि आम आदमी को समझ में ही नहीं आता। दूसरा, आम जनता भाग दौड़ नहीं कर पाती है। यही कारण है कि योजना धरातल पर आने से पहले ही दम तोड़ देती है। बाकी योजनाओं की तरह इस योजना का लाभ लेने का प्रोसेस बहुत लंबा और जटिल है, वो भी बताएंगे। बता दें कि सरकार एक दो पहिया वाहन को प्रति लीटर 25 रुपए की सब्सिडी देगी, लेकिन एक महीने में सिर्फ 10 लीटर पर ही यह सब्सिडी लागू होगा। लेकिन एक दिक्कत है। अब आप कहेंगे सही तो है, दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि अगर आपको इस योजना का लाभ लेना है तो आपके पास RationCard होना चाहिए, अगर नहीं है तो कोई उपाय नहीं है। जी हाँ, योजना का लाभ केवल उन्हीं को मिल पाएगा जिनके पास RationCard होगा। मुख्यमंत्री 19 जनवरी को इस ऐप को आम जनता के लिए लॉन्च करेंगे। उसके बाद पेट्रोल सब्सिडी के इच्छुक गरीब परिवार इस ऐप पर आवेदन प्रारंभ कर पाएंगे। बता दें कि इस ऐप पर गरीब परिवार ही आवेदन कर पाएंगे। उनके आवेदन दो स्तरों पर जांच की जाएगी, पहले डीटीओ के स्तर पर और दूसरा डीएसओ के स्तर पर। डीटीओ टू व्हीलर के सभी तकनीकी पक्षों की जांच करेंगे, जिसमें रजिस्ट्रेशन से लेकर वैधता तक की जानकारी शामिल होगी। वहीं डीएसओ द्वारा RationCard की वैधता और उसमें दर्ज जानकारियों की पुष्टि की जाएगी। आवेदक को RationCard संख्या, परिवार के सभी सदस्यों के नाम, किसके नाम से कौन सा दोपहिया वाहन है, बैंक अकाउंट की जानकारी देनी होगी। जांच में तथ्यों की पुष्टि होने के बाद ही सब्सिडी के 250 रुपए लाभुक परिवार के खाते में पहले ही ट्रांसफर हो जाएगी। जब खाद्य आपूर्ति विभाग ने परिवहन विभाग से यह आंकड़ा मांगा कि कितने लोग ऐसे हैं जो कार्ड धारक हैं और उनके पास दो पहिया या तीन पहिया या चार पहिया वाहन है, तो परिवहन विभाग ने कहा कि रजिस्ट्रेशन के समय आधार कार्ड लेना अनिवार्य नहीं है, इसलिए किस गरीब परिवार के पास कौन सा वाहन है इसका आंकड़ा उपलब्ध नहीं कराया जा सकता। जब से यह घोषणा हुई है तब से यह चर्चा का विषय बना हुआ है कि आखिर ये योजना पूरा होगा भी या नहीं, लेकिन अब ये पूरा होता दिख रहा है।
अगर आपको भी इस योजना का लाभ लेना है तो पहले इस ऐप पर RationCard की सारी जानकारी देनी होगी, जैसे RationCard नंबर, जितने लोगों का नाम उस कार्ड पर है, किन लोगों के पास वाहन है, ये सारी संबंधित जानकारी आपको इस ऐप पर देनी होगी। कौन सा दोपहिया वाहन है, किसके नाम से वाहन है, RC number, insurance details, pollution details और बैंक अकाउंट डिटेल्स डालना होगा। प्रोसेस अभी ख़त्म नहीं हुआ है। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स की जांच होगी। जांच करेंगे डीटीओ और डीएसओ। डीटीओ जो वाहन संबंधित जांच करेंगे, डीएसओ RationCard संबंधित जांच करेंगे। अगर जांच में सब ठीक रहा तभी आपको इस सब्सिडी का लाभ मिलेगा। ऐप के आने के बाद देखना यह होगा कि ये योजना कितनी कारगर होती है, कितनी परेशानी होती है इस पूरी प्रक्रिया को पूरा करने में, ये भी देखने वाली बात होगी। अब आपको तो पता ही है कि सरकारी दस्तावेज में कितनी गलतियां होती हैं। अगर उस आधार पर जांच के दौरान लोगों को इस लाभ से वंचित किया जाएगा तो एक अलग मसला खड़ा हो जाएगा। सरकार की पहल तो अच्छी है, लेकिन देखना होगा कि एनएफएसए के तहत चिन्हित उनसठ लाख सत्रह हजार आठ सौ बहत्तर परिवार और चार लाख सतासी हजार नौ सौ चौंसठ हरा RationCard धारी हैं, इनमें से कितनों को ये लाभ मिल पाता है। आप देख रहे हैं The Followup, मेरा नाम है ऋषभ गौतम। इस मसले को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताएं। धन्यवाद।
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.